भगवान श्री कृष्ण की जय हो। आज मैं आप लोगों को गणेश चतुर्थी के अवसर पर यह कथा सुनाने जा रही हूँ, भगवान श्री कृष्ण और Samyantak Mani की कथा। कहा जाता है bhado मास के शुक्ल पक्ष की चौथ तिथि पर चंद्रमा का दर्शन नहीं करना चाहिए। जो कोई भी इस दिन चंद्रमा का दर्शन करता है तो बिना कारण ही उसके माथे पर कलंक लग जाता है। इसी प्रकार भगवान श्री कृष्ण के ऊपर भी एक बार कलंक लगा था। इस झूठे कलंक की कथा आज मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आप लोगों को भगवान श्री कृष्ण और Samyantak Mani की कथा सुनाने जा रही हूँ। कृपया पूरी कथा को सुने। कहा जाता है कि भगवान की कथा पूरी सुननी चाहिए, बीच में अधूरी नहीं छोड़नी चाहिए। कृपया कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा अवश्य ही लिख दें। आइए प्रेम पूर्वक इस कथा को सुनते हैं। सुखदेव जी बोले, हे राजा परीक्षित, द्वारिका में सत्राजित नामक एक यादव रहते थे। वे भगवान सूर्य के परम भक्त थे। भगवान सूर्य ने प्रसन्न होकर के उन्हें Samyantak Mani दी थी। एक दिन सत्राजित ने उस मणि को धारण करके भगवान श्री कृष्ण से मिलने गए। उस मणि के कारण सत्राजित साक्षात सूर्य के समान ही उसके तेज से तेजस्वी जैसे पुरुष दिख रहे थे। अतः द्वारिकावासी इसी भ्रम में थे कि स्वयं भगवान सूर्य ही श्री कृष्ण से मिलने आए हैं। अतः उनके दासों ने भी श्री कृष्ण को जाकर यही सूचना दी कि स्वयं भगवान सूर्य आपसे मिलने आए हैं। भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें समझाते हुए कहा कि वे स्वयं भगवान सूर्य नहीं हैं, भगवान सूर्य के भक्त हैं। उन्हें सूर्य की दी हुई मणि के तेज में उनके अंग प्रत्यंग से तेजस्विता दिखाई दे रही है। इस मणि का लाभ यह है कि यह नित्य आठ भार सोना देती है। जिसके पास यह होती है वहां दारिद्र्य, दुख और दुर्भिक्ष नहीं होता है। यह सुनकर के द्वारकावासी वहां से चले गए। सत्राजित के आने पर भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें समझाते हुए कहा कि सत्राजित, नीति शास्त्र यह कहता है कि मनुष्य को स्थिति व अपने अनुसार ही वस्त्र, अलंकार, आभूषण आदि धारण करने चाहिए। यदि उसके पास वे स्थिति से अधिक हैं तो उन्हें उसे राजा को अर्पित कर देना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण की बात को सुनकर उसने हाँ तो कहा, लेकिन मन ही मन वह रुष्ट हो गया। एक दिन उसके भाई प्रसेनजित ने उस मणि को मांग लिया और उसे गले में पहन करके मृगया खेलने गया। वहां एक सिंह ने आक्रमण करके उसे और उसके घोड़े को भी मार डाला। इस तरह वह मणि सिंह के पास पहुंच गई।
वह मणि ले जाकर के अपनी मांद में घुस रहा था। उसी समय ऋक्षराज जामवान ने देख लिया और उन्होंने उस सिंह को मारकर मणि छीन ली। जामवान ने वह मणि अपनी पुत्री जाम्बवती को दे दी। उधर प्रसेनजीत के घर न लौटने पर उसके परिवार वाले बड़े ही चिंतित हो गए। सत्राजीत ने सोचा कि उसने श्री कृष्ण के मांगने पर उस मणि को उन्हें नहीं दी थी, अतः श्री कृष्ण ने ही प्रसेनजीत को मार डाला और उससे मणि छीन ली है। भगवान श्री कृष्ण ने जब यह सुना तो उन्हें अपने ऊपर लगने वाले कलंक से अत्यंत दुख हुआ और वे उसे खोजने निकल पड़े। खोज करने पर उन्हें वन प्रदेश में प्रसेनजित और घोड़े की लाश मिली। उसके बाद सिंह के पंजों के निशानों को देखते हुए वे सिंह की मांद तक पहुंच गए। वहां पर उन्हें सिंह की लाश मिली, पर वहीं ऋक्ष के पंजों के निशान दिखाई पड़े। उन्हें देखते देखते भगवान श्री कृष्ण जामवान की गुफा तक पहुंच गए। वहां वे उस गुफा में घुसे। वहां जाकर देखते हैं कि एक कन्या उस मणि से खेल रही है। उस मणि को कन्या से लेने के लिए भगवान श्री कृष्ण जैसे ही आगे बढ़े, वह कन्या उस अपूर्व और अपरिचित व्यक्ति को देखकर चिल्ला उठी। उसके चिल्लाने का स्वर सुनकर के सोए हुए जामवान जाग उठे। जामवान ने उन्हें साधारण व्यक्ति जानकर उन पर आक्रमण कर दिया। भगवान श्री कृष्ण ने आक्रमण को बचाकर उन पर मुष्टिक से प्रहार कर दिया और जामवान को धराशायी कर दिया। इससे जामवान और भी अधिक कुपित हो गए और भगवान से युद्ध करने लगे। इस तरह से युद्ध होते होते 28 दिन बीत गए। तब जामवान को समझ में आता है कि यह कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। यह व्यक्ति युद्ध करते करते न तो थका, न ही एक मिनट के लिए आराम किया, अतः यह कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। ऐसा विचार वो कर रहे थे, तब उन्हें याद आता है कि इसी प्रकार का युद्ध भगवान श्री राम ने किया था। इस बात को याद आने पर जामवान भगवान श्री कृष्ण के चरणों में गिर जाते हैं और कहते हैं कि हे प्रभु, आप तो मेरे इष्ट हैं, मैंने आपको नहीं पहचाना, इसके लिए आप मुझे क्षमा करें। आप तो इस जगत के स्वामी हैं तथा यदुकुल में जन्म लेकर श्री कृष्ण कहलाते हैं। आप तो काल के भी काल हैं, रुद्र और स्वयं प्रलयकार हैं, आप तो मेरे इष्ट हैं। भगवान श्री कृष्ण ने उसकी प्रेम और भक्ति से पूर्ण वाणी सुनकर के उसके शरीर पर हाथ फेरा, जिससे जामवान के शरीर की सारी पीड़ा दूर हो गई। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे ऋक्षराज, मैं यह मणि तुमसे लेने आया हूँ, क्योंकि इस मणि को चुराने का मुझ पर झूठा आरोप लगा है। यह सुनते ही श्री जामवान ने मणि और अपनी पुत्री जामवती ना दोनों को ही भगवान श्री कृष्ण को दे दिया। यादवों ने तो 10-12 दिन तक भगवान श्री कृष्ण की प्रतीक्षा की, पर उनके न लौटने पर वे चिंतित हो उठे। रुक्मणी आदि रानियां रोने लगीं। इस बीच ही उन्होंने भगवान श्री कृष्ण को अत्यंत सुंदरी कन्या के साथ आते हुए देखा। भगवान श्री कृष्ण को सकुशल और प्रसन्न मुख से आते देखकर वे सभी सुखी हो गए। वैदिक रीति के अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने जामवती से विवाह किया। इसके पश्चात सत्राजीत को बुलाकर उन्होंने मणि उन्हें लौटा दी। मणि पा करके सत्राजीत मन ही मन अत्यंत लज्जित हुए और घर आकर सोचने लगे कि मुझसे बहुत बड़ा अपराध हुआ। इतना कुछ सोचने के पश्चात उसने अपनी पुत्री सत्यभामा के साथ श्री कृष्ण भगवान का विवाह करके वह मणि भी उन्हें दे दी। भगवान श्री कृष्ण ने वह मणि पुनः सत्राजीत को यह कहते हुए लौटा दिया कि आप भगवान सूर्य के परम भक्त हैं और उन्होंने ही आपकी भक्ति से प्रसन्न होकर के यह मणि आपको दी है, अतः इसे आप ही रखिए। भगवान श्री कृष्ण की जय हो, जामवान की जय हो, मणि की जय हो, भगवान सूर्य की जय हो। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह कथा बहुत ही अच्छी लगी होगी। कृपया वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।